हेलो फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स क्या गर्मियों के अंदर जो अंडे होते हैं यानि जो एग होते हैं वो आपके डोग के लिए safe हैं या नहीं है या हम ये बोल सकते हैं are a good for dog in summer तो basically ये जो question है काफी लोगों ने मुझे comment section में पूछा और ये भी पूछा है कि हमको हमारे डोग को अगर egg देना है तो वो किस तरह देना है तो सबसे पहले तो आप ये सुन लीजिए आपके डोग के लिए जो eggs हैं वो बिल्कुल safe रहेंगे summer season के दुरान तो summer season के दुरान आ 10 तक complete समझा दूँगा कि कैसे देना है और कब कब देना है या किस time देना है आप ये in the sense ये बॉल सकते हो ठीक है तो specially अगर मैं बताता हूं इसका answer आपको देता हूं तो इसका answer रहेगा हाँ मेरे पैरे दोस्तों आप अपने डोग को एग दे सकते हो गर्मियों के season के दुर की diet के अंदर add करना चाहिए या जिसका हमारे डोग की बोडी के अंदर अच्छा result मिलेगा सबसे पहले तो अगर मैं बात करता हूं एक की तो उसके अंदर आपको protein content देखने को मिलता है जो कि आपको 60% देखने को मिलेगा या हम बोल सकते हैं albumin albumin नाम का आपको इसके अंद की चल रहा हूं 50 गराम वो भी without shell के तो उसके अंदर 5-6 गराम तो भाई only protein है तो तभी मैं बोलता रहता हूं कि एग को जरूर एड करो आप अपनी डोग की डाइट के अंदर अब एक के बाद की योग होता है 30% part of the egg यानि हम एक complete एक की बात करें तो 30% part होता है बाकी की देखने को मिलेगी या जिसको हम उतार देते हैं अगर हम बोईल कर रहे हैं तो बोईल करने के बाद हम उस कवरिंग को उतार देते हैं फिर हम हमारे डोग को एग दे सकते हैं बात यह है इसके अंदर albumin पाया जाता है जो की protein रिच है basically albumin एक protein ही है तो एक protein रिच amino acids भी पाया जाते हैं बहुत सारे acids हैं अगर मैं बात करता हूं minerals की minerals की बात करें तो इसके अंदर minerals जो मिलेगा आपको phosphorus देखने को मिलेगा और साथ में ही आपको iron भी देखने को मिलेगा जो की dog की body के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है उसकी bone की growth के लिए बहुत ज़्य जाता है अब मैं बात करता हूं lipids की in the sense आप बोल सकते हो कि एक fat हम इसको resemble कर सकते हैं तो आपको 33% saturated देखने को मिलेगा और 66% unsaturated देखने को मिलेगा तो आप इसके अंदर मैं fat की बात कर रहा हूं तो आपका जो दिमाग है एक तरफ यह जाएगा कि मुझे हमारे dog को मोटा तगड़ा और heavy bone वाला बनाना है तो मैं उसको without उसकी योग के दूँ या योग के साथ ही दे दूँ यानि complete egg दे दूँ तो मेरे पैरे दोस्तों इसका मैं आपको इस answer दे देता हूं अगर आपके पास एक puppy है आप अपने puppy की growth अच्छी करना चाहते हो तो आपको उसको बिल योग मत दो only जो white part है वो देना है आपको अगर आप अपने dog का body weight loss करना चाहते हो आप यह चाहते हो कि मेरा dog काफी जदा heavy bone वाला हो गया है यह heavy bone तो ठीक है ज्यादा fat आगी है obesity आगी है उसको अगर कम करना है तो आप only white part अपने dog की diet के इंदर add करो लेकिन आपके पास एक उनका digestive system, digestion जो है well maintained होता है कोई भी issue नहीं आएगा अगर कुछ बाहर की कोई चीज भी खा लेते हैं तो digestion system के अंदर कोई भी problem नहीं होने वाला जो की basically safe रहेगा आपके adults dog के अंदर या जो बड़े जो dog है आगे मैं बात करता हूं इसके अंदर अगर मैंने अब lipids के बारे म हम हमारे dog को मोटा तकड़ा और हैवी बनाना चाहते है तो आप यह दे सकते हो अब मैं बात करता हूं carbs की तो carbohydrate थोड़ा आपको इसके अंदर कम देखने को मिलेगा something like 0.36 आपको देखने को मिलेगा gram के हिसाब से ठीक है तो यह आपको carbs देखने को मिलते हैं तो energy तो आपको आपके dog को मिलेगी ही अगर आप egg को add करोगे तो अब मैं बात करता हूं vitamins की एक vitamin को छोड़के जितने भी essential vitamins हैं सभी पाए जाते हैं egg के अंदर कौन सा vitamin C vitamin C को छोड़ दो बाकी जितने भी vitamin है सभी इसके अंदर मिलेंगे आपको vitamin B1, B6, B12, riboflavin देखने को मिलेगा और basically बहुत सारे है thiamine वगयरा जो B1 के ही जो दुसरे जो names होते हैं वो available होते हैं तो सारे के सारे ही आपको vitamins देखने को इसके अंदर मिल रहे हैं एक pentothenic acid देखने को मिलेगा बहुत ही beneficial होते है डोग की skin की growth के लिए hair की growth के लिए बहुत लोग बोल रहे थे कि सार hair fall हो रहा है तो hair fall भाई आप इनको add कीजिए अच्छी diet कीजिए hair fall ज़रूर रुख जाएगा तो diet ही ऐसा reason होता है जिसके वज़े से hair fall ज्यादा हो जाते हैं आपक डोक्टर महेंगी महेंगी दवाईयां लिखेंगे अब दवाईयां लिखेंगे कुछ medicines वैसी होते हैं जो हम afford ही नहीं कर सकते हैं बहुत महेंगी होती हैं तो आप उसकी diet को ही अच्छी कर लो well nutrients उसके अंदर add कीजिए आप आपके डोग की body healthy बने रहेगी डोग बिलकुल भी बिमार नहीं पड़ेगा तो मेरे पहरे दोस्तों आपका ये डाउट भी clear हो गया होगा अब एक डाउट और आता है आपका कि सर हमको हमारे डोग को पूरे दिन के अंदर egg कितनी बार देना है तो मेरे पहरे दोस्तों इसका answer है आप अपने डोग को दो बार egg दे सकते हो गर्मियों के सीजन के अंदर भी कोई भी side effect नहीं होने वाला है बट पपी को थोड़ा कम करना थोड़े से जो growing है उसको आप one and half दे सकते हो और adult को आप दो भी दे सकते हो पिलकुल भी issue नहीं होने वाला अगर आपका डोग बिमार है तो जो योक वाला जो portion है नहीं देना ह only white part आपको अपने डोग को खिलाना है because वो अच्छे से digest हो जाएगा किसी भी तरह का कोई digestion से related issue आपके डोग की body के अंदर देखने को नहीं मिलेगा तो मेरे पहले दूस्तों अब question में ये भी आपको देखने को मिलेगा कि अब हम हमारे डोग को एक देने वाले हैं तो first time अ boil करके दीजिए आप यह मत सोच लेना कि मैं आमलेट बनाके देदूं उसको या कुछ और डिश्ट बगएरा बनाके देदूं because उसके अंदर तो मसाले वगएर एड होते हैं तो वह जो मसाले हैं आपके डोग की body के लिए वैसे ही ठीक नहीं होंगे तो आपको ऐसा नहीं कर बता दीजिए मैं उसके उपर एक अच्छी सर्च करके आपके सामने एक वीडियो पेश करूँगा अगर कोई ऐसा नॉर्मल एक डाउट होगा तो मैं आपको कमेंट सेक्शन में ही रिप्लाइ करने की पूरी कोशिश करूँगा तो मैं आशा करूँगा आप इस वीडियो क प्रण विडियो को लाइक करेंगे और इस वीडियो को शेयर भी करेंगे बीकोज डबैतम विजन ओलि आपके डोग के के लिए सब्सक्राइब हमेशा चर्क रहता है हमेशा र Prayos darala तो मैं एक आप से यहीं गुजारिष करू घूँगा प्लीज इस वीडियो को लाइक करना और इस वीडियो को शेर जुरू कर देना थैंक यू सो मच फर वाचिंग दिस और प्लीज दू लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट और शेर थैंक यू सो मच जै हिंद, जै भारत